ये बंदरिया अपने बच्चे के साथ यहाँ बैठी थी, तभी एक ठरकी बंदर आता है और बच्चे के सर पर हाथ रखकर उसे सहलाता है। बच्चा उसका प्लान समझ पाता तब तक ठरकी बंदर बच्चे को नीचे ढकेल देता है। बच्चा हवा से बातें करते हुए बीस फीट नीचे जाकर झाड़ियों में गुम होता है। अगर हम इंसान इतनी ऊंचाई से गिरते तो चार पांच हड्डियां पिचक जाती। बच्चे की माँ भी बच्चे को ढूंढने के लिए तुरंत नीचे जाती है। बच्चा नीचे झाड़ियों में अटका था। माँ बच्चे को बाहर निकाल के सेफ जगह ले जाती है। बर्फ पर आराम कर रही सील की तरफ एक पोलर बियर बढ़ रहा था। सील अपनी ही धुन में मस्त आराम कर रहा था। अगले साढ़े तीन मिनट में इसके साथ क्या होने वाला है इसका इसे जरा सा भी अंदाजा नहीं है। इतने खुले में शिकार करना पोलर बियर के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। पोलर बियर धीरे से पीछे से मुंडी निकाल के सील की पोजीशन को एनालाइज करता है, अपने माइंड में परफेक्ट हमला करने की स्ट्रेटेजी बनाता है और एक लंबी सांस लेके वापस पानी में जाता है। आगे क्या होने वाला है इसका सील को जरा सा भी अंदाजा नहीं है। तभी पोलर बियर बर्फ के नीचे से आकर अचानक सील के थोबड़े के सामने प्रकट होता है। अचानक हुए हमले से सील बगल से कल्टी मारता है। पोलर बियर तुरंत उसके पीछे जाता है। पंद्रह सेकंड पूरा सन्नाटा छा जाता है। बीस सेकंड बाद पोलर बियर बाहर आता है और अपने साथ एक चीज भी लाता है। पोलर बियर शिकार करने में सफल हो गया। छुपने को कोई जगह ना होने के बाद भी इसने प्लानिंग के साथ शिकार की। इसकी प्लानिंग को एक लाइक तो बनता है बॉस। ये मादा वाइल्ड बीस्ट और उसका बच्चा तेंदुए से बच के भाग रहे थे। माँ तो आगे निकल गई लेकिन बच्चा पकड़ा गया। ये माँ अपने बच्चे को बचा सकती थी अगर उसे एक ट्रिक पता होती तो, जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके इस माँ ने अपने बच्चे को बचाया। अब आप ही देखना ये माँ कैसे अपने बच्चे को बचाती है। एक्शन बोलते ही इधर लेफ्ट से एक तेंदुआ बाहर आता है। माँ बोलती है मुन्ना भाग। बच्चा जब तक पिकअप लेता है तब तक तेंदुआ बच्चे को दबोच लेता है। बच्चा पकड़े जाने पर माँ भागती नहीं, वह तुरंत अपने सींग आगे करके तेंदुए के थोबड़े पर टक्कर मारती है। तेंदुआ जिस रास्ते से आया था उसी रास्ते से वापस चला गया। बस तब से हर जानवर इसी ट्रिक का इस्तेमाल करने लगा। वीडियो के आखिर में इस ट्रिक से शेर की क्या हालत होती है वह जरूर देखना। यहाँ एक तेंदुआ इस वाइल्ड बीस्ट को पकड़ने ही वाला था, तभी वाइल्ड बीस्ट पलट के जवाब देता है और ऐसा एक नहीं दो बार होता है। यहाँ एक शेर वाइल्ड बीस्ट को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। सारे वाइल्ड बीस्ट शेर के नाक के नीचे से जा रहे थे। तभी एक वाइल्ड बीस्ट पलट के अपने सींगों से शेर की दाढ़ी खुजाता है। शेर झट से पीछे हटता है और दूर जाकर बैठता है। इससे एक बात क्लियर है, प्रॉब्लम्स का डट के सामना करोगे तो प्रॉब्लम दूर भागते हैं। जिस माँ की वजह से ये ट्रेंड शुरू हुआ उस माँ के लिए एक लाइक तो बनता है बॉस। ओके।